वाक्य ashudhi shodhan, यानी यहाँ पर वाक्य कौन सा शुद्ध है, इससे संबंधित ये व्याकरणिक नियम जो है इसको ध्यान में रखते हुए इससे संबंधित कुछ MCQs हम यहाँ पर सॉल्व करेंगे, जो कि आपके एग्जाम पर्पस से काफ़ी यूजफुल टॉपिक है। शुरू करते हैं प्रश्न नंबर एक के साथ। प्रश्न नंबर एक है, मुझे अनेकों भाषाओं का ज्ञान है। तो इसके चार ऑप्शन है। अब इसमें से हमें बताना है कौन सा वाक्य शुद्ध है इसमें से। मुझे अनेकों भाषण का ज्ञान है, मुझे ज्ञान है अनेक भाषाओं का, मुझे अनेक भाषा का ज्ञान है, मुझे अनेक भाषाओं का ज्ञान है। तो अब इसमें आप देखेंगे कि ये वाक्य अशुद्ध दिया हुआ है, इसका जो शुद्ध रूप है वो कौन सा होगा इन चारों ऑप्शन में से। तो आप देखेंगे अब इसमें कि मुझे अनेकों भाषाओं का क्या ज्ञान है, मुझे अनेकों भाषाओं का ज्ञान है। तो अब इसमें गलत क्या है? मुझे अनेकों भाषाओं का भाषाओं का अनेकों का जो ये शब्द है, ये अनेकों शब्द जो है ऑलरेडी एक बहुवचन शब्द है, जो कि एक से अनेक के लिए बनता है। एक किसी एक के लिए होता है, अनेक बहुत सारी चीज़ों के लिए होता है। तो अब अनेक जो कि बहुवचन है पहले से, हम उसको ओ शब्द से उसको लगाकर उसका बहुवचन बनाकर जब हम प्रयोग करेंगे तो वो गलत हो जाता है। इस वजह से अनेकों शब्द की वजह से यहाँ पर जो है हमारा ये वाक्य शुद्ध हुआ और यहाँ पर शुद्ध वाक्य जो है वो ये हो गया कि मुझे अनेक भाषाओं का ज्ञान है। अगला है, वह सज्जन पुरुष है। अब ये एक यहाँ पर अशुद्ध वाक्य है। शुद्ध क्या होगा? वह सज्जन है, सज्जन वह पुरुष है, वह पुरुष सज्जन है, या उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो वह सज्जन है। सज्जन का मतलब, अब जब आप ये सेंटेंस लिख ले वह सज्जन पुरुष है, सज्जन का मतलब ही होता है सज्जन व्यक्ति, तो इसके साथ ये लिखना गलत होगा। तो प्रॉपर सेंटेंस यहाँ पर एक अर्थ जो है वो यही दे देता है कि वह सज्जन है। प्रश्न नंबर तीन, मंत्री जी ने सरकार की उपलब्धता गिनवाई। मंत्री जी ने सरकार की उपलब्धता गिनवाई। अब ये वाक्य अशुद्ध है, अब इसे हमें शुद्ध रूप में लिखना है। चारों ऑप्शन में से कौन सा वाक्य जो है शुद्ध है? तो इसमें से जो ऑप्शन शुद्ध रूप में लिखा है कौन सा है? मंत्री जी ने उपलब्धता सरकार की गिनवाई, मंत्री जी ने सरकार की उपलब्धि गिनवाई, या सरकार की मंत्री जी ने उपलब्धि की गिनवाई, मंत्री जी ने सरकार की उपलब्धियां गिनवाई। उपलब्धता का मतलब क्या हो गया? आप, आपकी प्रेजेंट, आप प्रेजेंट हो या न हो, नहीं हो, तो मंत्री जी सरकार प्रेजेंट है या नहीं है उसको कैसे गिनवा सकती है? गिनवाने का काम तो उपलब्धियों को ही किया जा सकता है। इस वजह से यहाँ पर वाक्य शब्द को सही से ना लिखने की वजह से अशुद्धि आ जाती है और सही वाक्य ऑप्शन नंबर घ हो जाता है। प्रश्न नंबर चार लेते हैं, पंच परमेश्वर सोद्देश्यपूर्ण कहानी है। पंच परमेश्वर एक कहानी है, उससे संबंधित ये वाक्य है।
पंच परमेश्वर सो उद्देश्यपूर्ण कहानी है। इसका अब सही शुद्ध वाक्य कौन सा है? पंच परमेश्वर सुद्देश्यपूर्ण कहानी है, पंच परमेश्वर कहानी है स्वदेश्यपूर्ण, पंच परमेश्वर उद्देश्यपूर्ण कहानी है। अब आप देखेंगे ये जो शब्द है इसी में ही समस्या है जिसकी वजह से वाक्य अशुद्ध हो जाता है। स्वदेश्य, स्वदेश्य का मतलब क्या हो गया? उद्देश्य के साथ। उद्देश्य और पूर्ण का मतलब क्या होता है? उद्देश्य से भरा या फिर उद्देश्य से पूर्ण, पूरा। तो या तो आप ये शब्द प्रयोग कर लें या तो ये प्रयोग कर लें। तो इसलिए ये वाक्य शुद्ध हुआ, लेकिन शुद्ध वाक्य जो है वो क्या होगा? पंच परमेश्वर उद्देश्यपूर्ण कहानी है। तो इस तरीके से ये ऑप्शन नंबर गा सही हो जाएगा हमारा। प्रश्न नंबर पांच लेते हैं। जवाहरलाल नेहरू का सदा देश आभारी रहेगा। जवाहरलाल नेहरू का देश सदा आभारी रहेगा। जवाहरलाल नेहरू सदा का देश आभारी रहेगा। जवाहरलाल नेहरू आभारी रहेगा सदा देश का। जवाहरलाल नेहरू रहेगा आभारी सदा देश का। तो इसमें से सही ऑप्शन क्या है जो आपको पढ़ने से ही पता लग रहा है? जवाहरलाल नेहरू का देश सदा आभारी रहेगा। अब आप देखेंगे कि इसमें सदा देश आभारी रहेगा, ये अब मिसप्लेसमेंट ऑफ वर्ड्स, अब यहाँ पे आप शब्दों की जो जगह बदल देने की वजह से इसमें अशुद्धि आती है। तो देश सदा आभारी रहेगा, आभार जो है सदा प्रकट किया जाएगा, देश सदा प्रकट नहीं करेगा। तो ये जो सदा शब्द है यानी जिसका अर्थ है हमेशा या फिर सदैव, वो आभार से पहले आएगा, जिसकी वजह से ऑप्शन नंबर का सही होगा। प्रश्न नंबर छह लेते हैं। भैंस का ताकतवर दूध होता है। दूध जो है वो भैंस का ताकतवर दूध होता है, तो ये वाक्य अशुद्ध है। अब इसे शुद्ध रूप में लिखना है। इसकी शुद्ध फॉर्म जो है कौन से ऑप्शन में है? भैंस का होता है ताकतवर दूध, ताकतवर भैंस का दूध होता है, भैंस का दूध ताकतवर होता है, उपर्युक्त सभी। तो इसका जो सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर गा, भैंस का दूध जो है वो ताकतवर होता है, दूध में उसके ताकत होता है। ऐसा नहीं कि जो भैंस बहुत ताकतवर होगी उसी में ही जो है उसी के दूध में ताकत होगी या फिर उसी का दूध होगा। तो इस तरीके से ये सारे सेंटेंस जो है वो सही प्रॉपर मीनिंग नहीं दे पा रहे। ऑप्शन नंबर गा जो है वो सही एक सेंटेंस है और साथ ही उसका सही मीनिंग भी निकल रहा है। प्रश्न नंबर सात, छुट्टी होने तक पाठ को दोबारा दोहराते रहिए। अब ये अशुद्ध वाक्य है, शुद्ध कौन सा है? छुट्टी होने तक पाठ को दोहराते रहिए, पाठ को दोबारा दोहराते रहिए छुट्टी होने तक, छुट्टी होने तक पाठ को दो बार दोहराते रहें और छुट्टी होने तक पाठ दोहराते रहें दोबारा। तो अब इसका सही ऑप्शन क्या होगा इसमें से?
जो इसका सही ऑप्शन होगा वो इसमें होगा ऑप्शन नंबर का, छुट्टी होने तक पाठ को दोहराते रहिए। प्रश्न नंबर आठ, निराला की कुछ रचनाओं का स्वर प्रगतिवाद है। अब इसके लिए ऑप्शन है, निराला की कुछ रचनाओं का स्वर जो है प्रगतिवादक है, निराला के कुछ रचना का स्वर प्रतिवा, प्रतिवादी स्वर है, निराला की कुछ रचनाओं का स्वर प्रगतिवादी है, उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर ग, निराला की कुछ रचनाओं का स्वर जो है प्रगतिवादी है। प्रश्न नंबर नौ, श्याम और उसका भाई खेलने जाता है। श्याम और उसका भाई खेलने जाना है, श्याम और उसका भाई खेलने जाते हैं, श्याम और उसका भाई खेलने जाती है, उपर्युक्त सही सभी। तो सारे तो बिल्कुल नहीं सही हो सकते। और श्याम और उसके भाई की बात हो रही तो जाती है, स्त्रीलिंग शब्द तो बिल्कुल नहीं प्रयोग हो सकता। इन दोनों में से हमें चेक करना है श्याम और उसका भाई खेलने जाना है, ये भी एक इम्प्रॉपर सेंटेंस है। और इसका जो सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर खा हो जाएगा, श्याम और उसका भाई खेलने जाते हैं। प्रश्न नंबर दस लेते हैं, उदयपुर में अनेकों झील हैं, झीलें हैं। अब आप देखेंगे इसमें भी वैसी ही समस्या जैसे इससे संबंधित एक प्रश्न हम पहले भी कर चुके हैं। वो आप क्या बताएंगे हमें कमेंट करके कि वो क्या वजह है जिसकी वजह से ये एक क्वेश्चन जो है दोबारा दोहराया हुआ है, जिसकी वजह से हम इसका सही उत्तर पहचान सकते हैं। तो वो ऑप्शन नंबर का इसका जो है सही उत्तर, उदयपुर में अनेक झीलें हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह, घोड़े भौंकते हैं। घोड़े क्या भौंकते हैं? तो यह अशुद्धि आपको साफ पता लग रही है इसमें। घोड़े बोलते हैं, घोड़े रंभाते हैं, कुत्ते भौंकते हैं, या फिर उपर्युक्त में से कोई भी नहीं। तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वो होगा कुत्ते भौंकते हैं, क्योंकि घोड़े जो है हिनहिनाते हैं, तो ना तो बोलना उनके लिए सही होगा, रंभाना भी सही नहीं होगा। तो अब भौंकने के लिए हम लेंगे तो उसके आगे कुत्ता शब्द लगा होना, क्योंकि कुत्ते भौंकते हैं, तो यही वाक्य जो है हमारा सही होगा। प्रश्न नंबर बारह, सुंदरतापन प्रशंसनीय है। सुंदरतापन प्रशंसनीय है, सुंदरतापन सराहनीय है, सुंदरता प्रशंसनीय है, सुंदरतापन सराहा है, सुंदर प्रशंसनीय है। तो ये भी इम्प्रॉपर सेंटेंस है, सुंदरतापन शब्द किसी तरीके का इस्तेमाल नहीं होता। ऑप्शन नंबर खा आ, साफ तौर पे हमारे सामने जो है वो एक सही वाक्य, शुद्ध वाक्य के तौर पे दिख रहा है। सुंदरता जो है वो प्रशंसनीय है। प्रश्न नंबर तेरह, कृपया करके मुझे यह काम करने दो। कृपा करें मुझे ये काम करने दे, कृपया मुझे ये काम करने दो, मुझे ये काम करने दो, कृपया, कृपया ये काम मुझे करने दो। तो इसमें जो सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर खा, कृपया मुझे ये काम करने दो। प्रश्न नंबर चौदह, मधुर्यता एक गुण है। तो मधुर्यता एक गुण है, मधुर्यता। अब ऑप्शन चार हमारे पास, मधुरता एक गुण है, मधुर एक गुण है, मधु एक गुण है, माधुर्य एक गुण है। तो इसमें से जो सही उत्तर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा इसका? इसमें से सही उत्तर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर घा, माधुर्य एक गुण है, तो इसलिए माधुर्य शब्द। अब यहाँ पे शब्दों का सही तरीके से इस्तेमाल जो है वो भी अशुद्धि लाता है, आप देख रहे हैं इस तरीके से। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न के साथ, प्रश्न नंबर पंद्रह, वह वापस लौट आया, वह लौट आया, वह वापस आया लौट, वह आया वापस लौट, उपर्युक्त कोई नहीं, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। और ये इम्प्रॉपर सेंटेंस है दोनों के दोनों। वह लौट आया जो है इसका उत्तर सही होगा। कैसे होगा? वह वापस, वापस का मतलब क्या होता है? दोबारा लौट कर आ जाना। तो वापस आना और लौट कर आना दोनों एक बात होगी, दोनों में से एक वह वापस आया लिख लीजिए या वह लौट आया लिख लीजिए। तो यहाँ हमारे पास सही ऑप्शन यही है, तो वह लौट आया। प्रश्न नंबर सोलह लेते हैं। जल से पौधों को सींचता है सोहन, सोहन जल से पौधा सींच खींचते हैं, सोहन जल से सींचता है, सोहन पौधे सींचता है, सोहन पानी से सींचता है। सही ऑप्शन होगा हमारा ऑप्शन नंबर ग, सोहन पौधे सींचता है। सींचने का मतलब यही होगा पौधों में पानी डालना, और तो ये हमें लिखने की जरूरत नहीं है कि जल से पौधों को सींचता है, सोहन पौधे सींचता है। तो इस तरीके से ऑप्शन नंबर गा सही हो गया। प्रश्न नंबर सत्रह, एक सेब की पेटी ले आना, एक सेब की पेटियां ले आना, एक बेटियां सेब ले आना, एक सेब ले आना पेटी, एक पेटी सेब ले आना। तो एक पेटी, अब आप देखेंगे इसमें अशुद्धि कैसे, एक सेब की पेटी, सेब की पेटी तो हो सकती है लेकिन एक सेब की पेटी वो इम्प्रॉपर बात हो गई। तो शब्दों का हेरफेर ऐसे ही मतलब बदल देता है। तो अब इसका जो सही उत्तर होगा, जो शुद्ध वाक्य होगा वो ये, एक पेटी सेब ले आना, यानी उस पेटी में कई सेब होंगे लेकिन पेटी तो एक होगी, तो एक पेटी सेब ले आना ये एक शुद्ध वाक्य होगा। प्रश्न नंबर अट्ठारह, मानवतापन प्रशंसनीय है, मानवता प्रशंसनीय है, मानविकता प्रशंसनीय, मानविकता कोई शब्द नहीं है, मनुष्यता प्रशंसनीय है, प्रशंसनीय मनुष्यता है, ये भी कोई आ, सेंटेंस नहीं है। दोनों में से अभी हमें दो चुनने हैं, मानवता प्रशंसनीय है या मनुष्यता प्रशंसनीय है। तो अब हमारे पास सेंटेंस कैसा है, मानवतापन प्रशंसनीय है, तो इसी को ध्यान में रखते हुए हमारा मानवता प्रशंसनीय है, वरना मनुष्यता प्रशंसनीय हम ये भी मान सकते थे, पर मनुष्यता वर्ड ना यूज करके यहाँ पे मानवता यूज हुआ है, ये पन शब्द जो है गलत यूज हुआ है यहाँ पर, जिसकी वजह से ऑप्शन नंबर का जो है वो शुद्ध वाक्य होगा। प्रश्न नंबर उन्नीस लेते हैं। मिठाइयाँ आमतौर पर अच्छी लगती हैं, मिठाइयाँ अच्छी लगती हैं, मिठाइयाँ आमतौर पर अच्छी लगती हैं, मिठाइयाँ अच्छी लगती हैं आमतौर पर, मिठाइयाँ आमतौर पर अच्छी लगती हैं। तो अब इसमें से सही ऑप्शन क्या होगा? इसमें सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर खा, मिठाइयाँ आमतौर पर अच्छी लगती है।
मिठाइयाँ जो है वो आमतौर पर अच्छी लगती हैं। तो इस तरीके से ये ऑप्शन नंबर घ ख सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर बीस, सुंदर स्वरूप सराहनीय है। सुंदर स्वरूप, सुंदर का मतलब जो सुंदर है, स्वरूप मतलब जिसका रूप सुंदर है या अच्छा है। तो अब आप देखेंगे ये वाक्य तो अशुद्ध है, अब इसमें से हमें शुद्ध वाक्य ढूंढने हैं। सुंदरता सराहनीय है, सुंदरता रूप सराहनीय है, सुंदर रूप सराहनीय, अति सुंदरता रूप सराहनीय है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर गा है वो सही होगा, सुंदर रूप सराहनीय है। अब रूप ही काफ़ी है, इसके आगे सु लगाने की जरूरत नहीं अगर आप सुंदर का प्रयोग कर रहे हैं तो, इसलिए ये गलत हो जाएगा सु लगाना इसके आगे। तो सुंदर रूप सराहनीय है। प्रश्न नंबर इक्कीस, तुम तुम्हारे घर जाओ, तुम अपने घर जाओ, तुम उनके घर जाओ, तुम आपके घर जाओ, तुम घर जाओ। ये ऑप्शन तो किसी भी तरीके से नहीं होंगे। तुम तुम्हारे घर जाओ, यानी जिस व्यक्ति को इंडिकेट किया जा रहा है उसी को कहा जा रहा है, उसको अपने ही घर जाना है। तो तुम अपने घर जाओ ये सही होगा, तुम उनके घर जाओ ये उनके मतलब दूसरा, लेकिन ये तुम तुम्हारे के लिए ये गलत तरीका प्रयोग हुआ है, मतलब तो सही निकलेगा लेकिन तरीका गलत है, सेंटेंस मेकिंग सही नहीं है, तो इसलिए तुम अपने घर जाओ, ऑप्शन नंबर का सही होगा। प्रश्न नंबर बाईस लेते हैं, ताज़ा गाय का दूध स्वास्थ्यवर्धक होता है। दूध ताज़ा होना जरूरी है या गाय ताज़ी होनी जरूरी है? तो अब वाक्य में शब्दों का सही इस्तेमाल ना होने से ऐसे ही उल्टे मतलब निकलते हैं। ऑप्शन देखते हैं, गाय का स्वास्थ्यवर्धक दूध होता है, गाय का ताज़ा दूध स्वास्थ्यवर्धक होता है, ताज़ा दूध गाय का स्वास्थ्यवर्धक होता है, सेंटेंस मेकिंग सही नहीं है। गाय का दूध ताज़ा स्वास्थ्यवर्धक होता है, ये भी सेंटेंस मेकिंग सही नहीं है। साफ तौर पे हमारे सामने जो सही उत्तर है वो निकल कर आ जा, आ जाता है कि गाय का दूध जो है वो ताज़ा है और वो स्वास्थ्यवर्धक है। प्रश्न नंबर तेईस, अनेकों लोग गंगा स्नान के लिए गए। वही तरीके का एक प्रश्न फिर से रिपीट हो गया है, क्या है इसके पीछे का लॉजिक आप हमें कमेंट करेंगे। अनेकों लोग गंगा स्नान के लिए गए, अब इसका सही उत्तर क्या होगा? अनेक लोग गंगा स्नान के लिए गए, लोग अनेक गंगा स्नान के लिए गए, इम्प्रॉपर सेंटेंस। अनेक लोग गंगा स्नान में गए, इम्प्रॉपर। गंगा स्नान के लिए अनेक लोग गए, ये भी इम्प्रॉपर है। और साफ तौर पे हमारे सामने जो सही उत्तर है वो का ऑप्शन निकल आता है, अनेक लोग गंगा स्नान के लिए गए। प्रश्न नंबर चौबीस लेते हैं हम, दूध में कोई पड़ गया, यानी कोई पड़ गया मतलब दूध में कोई गिर गया। दूध में कौन पड़ गया? दूध में कुछ पड़ गया, दूध में कभी पड़ गया, उपर्युक्त कोई नहीं।
ये ऑप्शन बिल्कुल नहीं हो सकता, ये इम्प्रॉपर है, ये इम्प्रॉपर है। कौन पड़ गया? कौन तो किसी व्यक्ति के लिए प्रयोग होगा। अब दूध में आप कुछ भी गंदगी हो सकती है, कुछ भी तिनका हो सकता है, तो उसके लिए कुछ शब्द का प्रयोग इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी वजह से ये सेंटेंस शुद्ध होगा। प्रश्न नंबर 25, राम लक्ष्मण सीता वन को गई। तो राम लक्ष्मण सीता वन के लिए गए, राम लक्ष्मण और सीता वन गए, राम लक्ष्मण और सीता वन गया, इम्प्रॉपर सेंटेंस। राम लक्ष्मण और सीता को गए, ये भी इम्प्रॉपर है। अब हमें इसमें से सही जो शुद्ध वाक्य है वो चेक करना है। तो जो इसका सही है वो राम लक्ष्मण और सीता वन गए, तो ये सही होगा। पहली बात तो गई नहीं होगा, दूसरा यहाँ पे ना तो कोमा लगा है और ना ही और शब्द का इस्तेमाल हुआ है, इसकी वजह से ये सेंटेंस सही है। प्रश्न नंबर 26, उसने मुझे एक फूलों की माला दी। मुझे, उसने मुझे एक फूलों की माला दी। फूलों की माला, फूलों की माला क्या होती है? एक माला है, उसमें, इसमें कितने फूल हैं आप गिन सकते हैं, बता सकते हैं कितने फूल लगे हैं इसमें? नहीं बता सकते, लेकिन आपको ये तो पता होगा कि इसमें एक फूल है, दो फूल है, कई फूल है। सबको पता है इसमें कई फूल है। सेंटेंस पढ़ेंगे हम, उसने मुझे एक फूलों की माला दी। फूलों की माला में कई फूल होते हैं, तो अब ये एक कहाँ प्रयोग होना चाहिए था? अब वाक्य पढ़ेंगे, देखेंगे कौन सा शुद्ध वाक्य। उसने मुझे फूलों की एक माला दी, उसने मुझे एक फूलों की माला दी, उसने मुझे एक की फूल माला दी है, ये इम्प्रॉपर सेंटेंस। उसने दी एक फूल की माला, इम्प्रॉपर सेंटेंस। ये सेंटेंस सही लग रहा है, लेकिन एक फूलों, अब एक यहाँ भी प्रयोग हुआ है और फूलों को भी बहुवचन रखा है। उसने मुझे फूलों की एक माला दी, माला एक है, फूल कई हैं, इसलिए ये एक शब्द जो है माला के आगे लगेगा। तो सही और शुद्ध वाक्य क्या हो गया? ऑप्शन नंबर का हो जाएगा। प्रश्न नंबर 27 लेते हैं, बच्चों से गुस्सा मत करो, बच्चों से गुस्सा मत करो, बच्चों में गुस्सा मत करो, बिल्कुल गलत। बच्चों के लिए गुस्सा मत करो, बच्चों को गुस्सा मत करो, बच्चों पर गुस्सा मत करो, बच्चों को गुस्सा मत करो या फिर बच्चों पर गुस्सा मत करो। क्या सही वाक्य होगा इसमें से? इसमें से जो सही उत्तर होगा वो होगा बच्चों पर गुस्सा मत करो। प्रश्न नंबर 28, बच्चों को काट कर सेब खिलाओ। सेब खिलाना है तो सेब को काटा जाएगा या फिर बच्चों को? सेब को, ऑब्वियस ही बात है, सेब को काटा जाएगा तभी बच्चों को देंगे खाने के लिए। अब आपने सेंटेंस बनाया बच्चों को काट कर, यानी बच्चों को काट दिया जाए फिर सेब खिलाया जाए।
बहुत ही गलत सेंटेंस हो गया शब्दों को सही जगह पर ना रखने की वजह से। अब इसमें सही वाक्य देखते हैं। बच्चों के लिए सेब काट कर खिलाओ, गलत सेंटेंस बना है। बच्चों सेब काट कर को खिलाओ, गलत सेंटेंस बना है। बच्चों सेब को काट कर खिलाओ, बच्चों को सेब काट कर खिलाओ, ये सही सेंटेंस है। तो हमारा ऑप्शन नंबर घ सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर उनतीस लेते हैं। बच्चन जी बड़े अच्छे कवि थे, बच्चन जी अधिक अच्छे कवि थे, बच्चन जी बहुत अच्छे कवि थे, बच्चन जी बढ़िया कवि थे, बच्चन जी थोड़े अच्छे कवि थे। अब इन दोनों में से आप अब हमें देखना है कि कौन सा सही उत्तर है, बच्चन जी बहुत अच्छे कवि थे या बच्चन जी बढ़िया कवि थे। तो ये हमारे बोलचाल की भाषा में डेली यूजेस में जो एक सही सेंटेंस मेकिंग होगी वो यही कि बच्चन जी बहुत अच्छे कवि थे। तो ऑप्शन नंबर घा खा जो है वो सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तीस, उसने केवल एक ही रोटी खाई, उसने केवल एक ही रोटी खाई। अब इसमें क्या प्रॉब्लम है? उसने केवल एक ही रोटी खाई, उसने केवल एक ही रोटी, उससे उसको केवल एक ही रोटी मिली, खाने की बात हो रही है तो मिलना तो वैसे भी गलत हो जाएगा। उसने केवल एक रोटी खाई, उसने केवल खाई एक ही रोटी, ये गलत सेंटेंस है। दोनों में से हमें सिलेक्ट करना है कौन सा सही उत्तर है। उससे केवल एक ही रोटी खाई, ये गलत है, उससे नहीं, उसने केवल एक रोटी खाई, उसने केवल एक ही रोटी खाई। अब एक ही, यहाँ से ही हट गया है तो क्या फर्क है? उसने केवल एक रोटी खाई, केवल शब्द लिखने से ही पता चल गया है सिर्फ एक रोटी खाई है, और ही से भी यही पता लगता है कि सिर्फ एक रोटी खाई है। तो जब केवल का इस्तेमाल हुआ है तो ही का प्रयोग नहीं होगा, तो उसने केवल एक रोटी खाई, ये सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्नों के साथ। प्रश्न नंबर इकतीस है हमारे सामने, महादेवी वर्मा विद्वान महिला थी। अब इसमें गलत क्या है? महादेवी वर्मा को विद्वान महिला मानते थे, गलत। महादेवी वर्मा विद्वान थी, महादेवी वर्मा विदुषी थी, महादेवी वर्मा विद्वान महिला मानी जाती थी, गलत। दो ऑप्शन है हमारे पास, महादेवी वर्मा विद्वान थी या विदुषी थी। तो जो विद्वान का स्त्रीलिंग शब्द होता है वो होता है विदुषी। तो जब महिला है वो महादेवी वर्मा एक लेखिका है तो वो विद्वान तो है लेकिन उसका स्त्रीलिंग शब्द ही हमें प्रयोग करना है, इसलिए वो विदुषी थी, महादेवी वर्मा विदुषी थी। प्रश्न नंबर बत्तीस, यह पुस्तक किसका है? यह पुस्तक किसकी है? यह है किसकी पुस्तक? गलत सेंटेंस बना है। किसका है पुस्तक? यह गलत सेंटेंस बना है। पुस्तक किसी की है तो किसी की है तो ये कोई क्वेश्चन मार्क नहीं होगा, तो ये भी सेंटेंस गलत है। यह पुस्तक किसकी है? अब यहाँ पर कोई भी हमें पता नहीं है कर्ता कौन है क्या है, तो कर्ता यहाँ पर जो हमारी क्रिया होगी वो और जो प्रश्न पूछा जाएगा वो कॉमन हो जाएगी। यह पुस्तक किसकी है, तो क्रिया जो है हमारी, जो ये कर्म यानी जो हमारा ये यहाँ पर पुस्तक शब्द प्रयोग हो इसके अनुसार जो है इसकी क्रिया भी प्रयोग होगी। यह पुस्तक किसकी है, या फिर जो भी हम प्रश्न पूछेंगे उसका भी जो है शब्द का इस्तेमाल आगे इसकी ही क्रिया, इसके ही लिंग के अनुसार होगा। तो यह पुस्तक किसकी है?
ये इसका सही वाक्य बनेगा। प्रश्न नंबर तैंतीस, वह कानों से बहरा है। तो इसमें अब गलत क्या है? वह कानों में बहरा है, गलत। वह बहरा है, वह कानों पर बहरा है, बिल्कुल गलत। उसके कान बहरे हैं, गलत। बहरे होने का मतलब यही है कि सुनाई ना देना, और सुनने का काम कान से ही किया जाता है। लेकिन अगर आप बता रहे हैं कि वह बहरा है तो कान शब्द का इस्तेमाल इलॉजिकल है, तो वह बहरा है ये एक सही वाक्य होगा। प्रश्न नंबर चौंतीस, वह बारह कक्षा में पढ़ता है। वह बारह, जब आप नॉर्मली किसी को बताते हैं आप कौन सी क्लास में, हिंदी में, आप English में बोल रहे तो चलिए टेंथ बोल दिया, ट्वेल्थ बोल दिया, इलेवेंथ बोल दिया, नाइन्थ बोल दिया, लेकिन जब हिंदी में बोलते हैं तो हम कैसे बोलते हैं? वह बारह कक्षा में पढ़ता है? नहीं, वह कक्षा बारह में पढ़ता है, वह बारहवीं कक्षा में पढ़ता है, वह बार बारहवीं कक्षा में पढ़ता है, ये तो गलत होगा। वह कक्षा बगरहवीं कक्षा में पढ़ता है, बिल्कुल गलत है। इन दोनों में से हमें सिलेक्ट करना है, वह कक्षा बारह में पढ़ता है, वह बारहवीं कक्षा में पढ़ता है। तो इसमें से सही उत्तर जो होगा वो होगा हमारा वह बारहवीं कक्षा में पढ़ता है। प्रश्न नंबर पैंतीस, आपके एक एक शब्द प्रभावशाली होते हैं। आपके एक शब्द प्रभावशाली ही होते हैं, गलत। आपका एक एक शब्द प्रभावशाली होते हैं, गलत सेंटेंस मेकिंग। आपका अनेक शब्द प्रभावशाली है, गलत सेंटेंस में सेंटेंस मेकिंग। आपका एक एक शब्द प्रभावशाली होता है, तो ये हमारा सही वाक्य मिल गया। आपका एक एक शब्द जो है वो प्रभावशाली होता है। प्रश्न नंबर छत्तीस, परिश्रम और सफलता का बहुत संबंध है। बहुत संबंध है, कैसा संबंध है? बहुत है, लेकिन विशेषण तो यूज हो गया, विशेष्य कहाँ है यहाँ पर, वो गायब है। परिश्रम और सफलता का घनिष्ठ संबंध है, परिश्रम और सफलता का गहरा संबंध है, परिश्रम और सफलता का संबंध है, परिश्रम और सफलता का मोटा संबंध है, गलत। अब इन दोनों में से हमें बताना है घनिष्ठ संबंध है या गहरा संबंध है, तो इसमें जो सही उत्तर हो जाएगा वो इसका हो जाएगा घनिष्ठ संबंध है। प्रश्न नंबर सैंतीस, उसे भारी दुख हुआ। भारी दुख हुआ, भारी यानी कि आप किसी के तौल नाप में भारीपन और हल्कापन, ये सब भारी शब्द इसके लिए प्रयोग किया जाता है किसी भी वस्तु के लिए। तो क्या हम अपने दुखों के, दुख सुख यानी कि अपने इमोशंस के लिए, अपने भावों के लिए भी हम इन शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हैं? उसे मोटा दुख हुआ, बिल्कुल नहीं। उसे हल्का दुख हुआ, बिल्कुल नहीं। उसे बहुत दुख हुआ, उसे पतला दुख हुआ, बिल्कुल नहीं। उसे बहुत दुख हुआ। हम भारी, मोटा, हल्का, पतला, ये ऐसे दुख अपने भावों के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करते, ये वस्तुओं के लिए प्रयोग होने वाली शब्द हैं। अड़तीस, प्रश्न नंबर अड़तीस लेते हैं। वह विख्यात डाकू था। विख्यात डाकू था। अब इस सेंटेंस में क्या समस्या होगी? वह कुख्यात डाकू था, वह डरपोक डाकू। एक तो डाकू, ऊपर से डरपोक शब्द, बिल्कुल भी इलॉजिकल बातें हैं ये तो। अगली, अगला हम यहाँ पर देखते हैं जो ऑप्शन दिया हमें, वह प्रख्यात डाकू था। डाकू है, प्रख्यात कैसे हो सकता है? प्रख्यात प्रसिद्ध, तो डाकू की प्रसिद्धि तो नहीं होती है। वह प्रसिद्ध डाकू था, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। जो डाकू है जो कि एक नेगेटिव काम करने वाला है, तो यहाँ पर उसके लिए कुख्यात यानी कि वो प्रसिद्ध है, लोग जानते हैं, लेकिन उसके बुरे कामों के लिए। तो बुरे कामों के लिए जो जाना जाता है उसके लिए कुख्यात शब्द प्रयोग करते हैं। लेकिन जो अच्छे काम के लिए प्रसिद्ध होते हैं उन्हें प्रसिद्ध, प्रख्यात, प्रसिद्धि, विख्यात, ये सारे शब्दों का इस्तेमाल होता है। तो इसलिए डाकू के लिए कुख्यात शब्द का प्रयोग होगा। प्रश्न नंबर अड़तीस का सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर का। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर उनतालीस के साथ। हमें माता पिता का सेवा करनी चाहिए, सेंटेंस गलत है। हमें हम सेवा करनी माता पिता की चाहिए, गलत सेंटेंस है। हमें माता पिता की सेवा करनी चाहिए, हमें माता पिता की सेवा करनी चाहिए, हमें माता पिता की सेवा करना चाहिए, गलत सेंटेंस। उपर्युक्त में से कोई भी नहीं, ये तो हो नहीं सकता। सही वाक्य हमारा ऑप्शन नंबर खा है। प्रश्न नंबर चालीस, रानी लक्ष्मीबाई वीर थी। ठीक है, रानी लक्ष्मीबाई बहुत बहादुर थी, तो क्या उनके लिए वीर शब्द का प्रयोग किया जाएगा? नहीं, ये अशुद्ध वाक्य है। रानी लक्ष्मीबाई बहुत वीर थी, ये भी गलत। रानी लक्ष्मीबाई अत्यधिक वीर थी, गलत। रानी लक्ष्मीबाई अधिक वीर थी, गलत। रानी लक्ष्मीबाई वीरांगना थी, बिल्कुल सही। वीर का जो स्त्रीलिंग शब्द है वो है वीरांगना। लक्ष्मीबाई अगर स्त्रीलिंग है, यानी एक स्त्री को स्त्री को प्रेजेंट कर रही हैं रानी लक्ष्मीबाई, और वो वीर भी हैं, तो उनके लिए वीरांगना शब्द का इस्तेमाल होना चाहिए। प्रश्न नंबर इकतालीस, दवाइयाँ उपयोगी होती हैं। दवाइयाँ बहुत उपयोगी होती हैं, दवाइयाँ उपयोगी होती हैं, दवाइयाँ बहुत काम आती हैं, दवाइयाँ बहुत ज़रूरी होती हैं। ये दोनों सेंटेंस तो नहीं होंगे। अब हमें इन दोनों सेंटेंस में से बताना है कौन सा सेंटेंस सही होगा। तो दवाइयाँ क्या होती हैं? उपयोगी होती हैं। ऑप्शन नंबर खा सही होगा। प्रश्न नंबर बयालीस, बेफिजूल की बातें मत करो, फिजूल की बातें मत करो, बेफिजूल मत करो, नाफिजुल की बातें मत करो, उपर्युक्त कोई नहीं। अब हमें इस दोनों में से सेंटेंस सिलेक्ट करना है कि कौन सा शुद्ध वाक्य है। फिजूल की बातें मत करो या बेफिजूल मत करो। तो बेफिजूल मत करो नहीं होगा, और जो सही होगा वो ऑप्शन नंबर का हो जाएगा, फिजूल की बातें मत करो। प्रश्न नंबर तिरालीस, मैं माता जी को खाना डालकर आई। खाना डालकर आई तो खाना सर्व किया जाता है और बहुत ही लहजे से पेश किया जाता है, तो इसके लिए कौन सा शब्द हम इस्तेमाल करेंगे? मैं माता जी को खाना रख कर आई, बिल्कुल नहीं। मैं माता जी भोजन डालकर आई, गलत। मैं माता जी को मैं खाना डाल घाल कर आई, बिल्कुल नहीं। मैं माता जी को खाना परोस कर आई, तो ये सही वाक्य होगा। प्रश्न नंबर चौवालीस, प्रत्येक वृक्ष फल नहीं देते, प्रत्येक वृक्ष फल नहीं देते, प्रत्येक वृक्ष फल नहीं देता, प्रत्येक वृक्ष नहीं देते फल, ये तो गलत सेंटेंस है। फल प्रत्येक वृक्ष नहीं देता, प्रत्येक वृक्ष फल नहीं होते, प्रत्येक वृक्ष फल नहीं देता। क्यों? क्योंकि अब देते शब्द का इस्तेमाल कर लिया जो कि बहुवचन है, अब इसके लिए प्रत्येक शब्द का इस्तेमाल हो चुका है, इसलिए। प्रश्न नंबर 45, भीड़ में चार पटना के व्यक्ति थे। भीड़ में चार पटना के व्यक्ति थे, तो इसमें क्या गलत हुआ है? भीड़ में चार व्यक्ति थे पटना के, गलत। भीड़ में पटना के चार व्यक्ति थे, भीड़ में व्यक्ति थे चार पटना के, व्यक्ति थे चार पटना के, भीड़ में, भीड़ में पटना के चार व्यक्ति थे, व्यक्ति थे कितने? चार, तो व्यक्ति के सामने चार शब्द का इस्तेमाल होना चाहिए, तो इसलिए ये सही वाक्य होगा। प्रश्न नंबर 46, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध करके हमें लिखने हैं। तो आगे बढ़ते हैं, अब हमें इन्हें शुद्ध करके लिखना है। भूत, वर्तमान, भविष्य तीन काल हैं, तो इसको सही करके लिखने के लिए हमें क्या करना होगा? यहाँ तो कोमा लग गया, लेकिन यहाँ और का इस्तेमाल करना होगा, तो ये शुद्धि हो गई इसमें। प्रशासन, शिक्षक, विद्यार्थियों में तालमेल होना चाहिए। प्रशासन, शिक्षक और ये हमें याद रखना है कि तीन ऐसे कॉमन शब्द जब शब्दों का इस्तेमाल हो तो पहले दो के बीच में कोमा होना चाहिए और आखिरी वाले से पहले और शब्द का इस्तेमाल होना चाहिए। अगला है, बच्चों को दूध नहलाकर पिलाओ। बच्चों को दूध नह, बच्चों को नहलाकर, बच्चों को नहलाकर दूध पिलाओ। अगला है, ये कहानी सोद्देश्यपूर्ण है, तो ये सो हटा दिया जाएगा और उद्देश्य जो है यहाँ पर स हटा दिया जाएगा और उद्देश्यपूर्ण है, ये सही हो गया। अगला है, विद्यालय में पढ़ने के तदुपरांत छात्र घर गए। विद्यालय में पढ़ने के तदुपरांत, अब इस वाक्य को कैसे सही करेंगे? इस वाक्य को सही करेंगे कि विद्यालय में पढ़ने के उपरांत, पढ़ने के तद हटा देंगे और उपरांत छात्र घर गए। अगला है, वह दिन भर बेफिजूल की बातें करता रहा, तो वह दिन भर बेफिजूल नहीं फिजूल की बातें करता रहा। अगला, मैं कल एक सज्जन व्यक्ति से मिला, तो इसमें क्या गलत है? मैं कल एक सज्जन से मिला, इसके साथ व्यक्ति का इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। वह पागल आदमी हो गया, वह पागल आदमी हो गया यानी वह आदमी पागल हो गया। अगला है, मेरे को उनका अभिनय पसंद नहीं आया। मेरे को उनका अभिनय पसंद नहीं आया यानी मुझे, मेरे को जगह मुझे शब्द का इस्तेमाल होना चाहिए, मुझे उनका अभिनय पसंद नहीं आया। अगला है, चार वेदों का नाम लिखो, तो चार वेदों का नाम लिखना है, तो इसको, इसका जो सही सेंटेंस मेकिंग होगी वो क्या होगी? चार वेदों के नाम लिखें।
वह पूरे दिन भर घूमता रहा। वह पूरे दिन भर, दिन भर का मतलब पूरा दिन, तो पूरे शब्द का इस्तेमाल की कोई जरूरत नहीं है, तो ये शुद्ध हो गया कि वह दिन भर घूमता रहा। अगला है वह तो दिमाग का दुश्मन है, तो दिमाग का नहीं अक्ल का दुश्मन है। अगला, उसे मृत्यु दंड की सजा मिलेगी, तो सजा और दंड एक ही बात है, तो उसे मृत्यु दंड मिलेगी या उसे मृत्यु दंड, जब हम की सजा हटा देंगे मृत्युदंड, तो सेंटेंस मेकिंग सही करनी पड़ेगी, तो उसे मृत्युदंड मिलेगा। वह घर नहीं, वे घर नहीं है, वे घर नहीं है का मतलब वे घर पर नहीं है, वाक्य शुद्ध हो गया। अगला है मैं रविवार के दिन आपके घर जाऊंगा, तो मैं रविवार के दिन घर जाऊंगा, तो आप देखेंगे मैं को सही से लिखना है तो ऐसे होगा। अगला है यहाँ को मत लिखो, यहाँ को मत लिखो तो यहाँ पर मत लिखो। अगला है तुम अपने जूते निकाल दो, तुम अपने जूते निकाल दो नहीं उतार दो। अगला है शरीर के अंदर शक्ति होनी चाहिए, शक्ति कहाँ होती है? अंदर ही होती है, तो शरीर के अंदर शक्ति होनी चाहिए, इसका सही सेंटेंस मेकिंग क्या होगा? शरीर में शक्ति होनी चाहिए। अगला है आत्मा में परमात्मा निवास करती है, आत्मा में परमात्मा निवास करती है, तो इसका होगा आत्मा में परमात्मा निवास करता है। अगला है मैंने सफ़ेद धवल वस्त्र पहने हैं, सफ़ेद और धवल दोनों का एक ही मतलब होता है, तो यहाँ पर इसके लिए क्या लिखेंगे हम? मैंने सफ़ेद वस्त्र पहने हैं। अगला है जयपुर एक ऐतिहासिक नगर है, तो जयपुर एक ऐतिहासिक नगर है। रेडियो की खोज किसने की? रेडियो का आविष्कार किसने किया? खोज नहीं, इसका आविष्कार किया गया है। अगला है यह सबसे सुंदरतम साड़ी है, तो यह सबसे सुंदरतम साड़ी नहीं, यह सुंदरतम साड़ी है। जयपुर में कई दर्शनीय स्थल देखने योग्य हैं, दर्शनीय का मतलब ही होता है देखने योग्य, तो जयपुर में कई दर्शनीय स्थल हैं। अगला है शिक्षक घर जाते हैं पढ़ाकर, तो शिक्षक पढ़ाकर घर जाते हैं, शिक्षक यहाँ से हटकर शिक्षक पढ़ाकर घर जाते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने वाक्य शुद्ध करने वाले जो नियम हैं वो देखे हैं और उसकी करेक्शन सीखी है यहाँ पर, जो आपके एग्ज़ाम पर्पज़ से काफ़ी यूज़फुल हैं और इसकी प्रैक्टिस आप ज़रूर करें, जिससे कि आपको बहुत हद तक बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। और इसी तरीके की वीडियोस को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें टाइमली अपडेट्स लेने के लिए, क्योंकि यहाँ पर ग्रामर से संबंधित बहुत सारे mcqs जो है डिस्कस किए जाते रहते हैं। तो mcqs डिस्कस करने से क्या हुआ, बच्चों की अच्छी प्रैक्टिस हो जाती है, जिससे आप जो है अपने topics को अच्छे से क्लियर कर पाते हैं। तो video अगर अच्छी लग रही है, हेल्पफुल लग रही है, यूज़फुल लग रही है, तो इसे लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहें, जिससे कि जो भी नीडी हैं उनके पास तक ये video पहुंच सके, वो भी चीज़ें समझ सके, कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकें। और इसी तरीके से चैनल के साथ बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।